छठ पूजा 2024 छठ पूजा कब है 2024 में? जाने छठ पूजा का शुभ मुहूर्त, पूजा विधि और खरना। छठ पूजा 2024 छठ पर्व हर साल कार्तिक मास के शुक्ल पक्ष की षष्ठी तिथि को मनाया जाता है, जो छठ पर्व को सूर्य षष्ठी के नाम से भी जाना जाता है। हिंदी पंचांग के अनुसार छठ पर्व दीपावली से ठीक छह दिन बाद पड़ता है, जो चार दिनों तक चलता है। यह पर्व विशेषकर भगवान सूर्य देव व उनकी बहन छठी मैया को समर्पित होता है। धार्मिक मान्यता के अनुसार छठ पूजा के दिन भगवान सूर्य देव और छठ मैया की पूजा करके उन्हें अर्घ देने का विधान है। यह पर्व मुख्य रूप से बिहार, उत्तर प्रदेश में मनाया जाता है। छठ पर्व को महिलाएं मुख्य रूप से पुत्र प्राप्ति के लिए यह व्रत रखती है। ऐसी मान्यता है कि छठ पूजा करने से पति की दीर्घायु होती है और संतान सुख व पुत्र की प्राप्ति होती है। आइए जानते हैं साल 2024 में कार्तिक छठ पूजा कब है। जाने छठ पूजा की सही तिथि, पूजा का शुभ मुहूर्त, पूजा विधि और छठ पूजा का महत्व। छठ पूजा विधि व खरना। छठ पर्व मुख्य रूप से चार दिनों तक चलने वाला महापर्व होता है, जो छठ पर्व का पहला दिन नहाय खाय से शुरू होता है। इसकी शुरुआत कार्तिक मास के शुक्ल पक्ष की चतुर्थी तिथि से होकर कार्तिक मास के शुक्ल पक्ष की सप्तमी तिथि को इसका समापन होता है। इस दिन स्नान आदि करने के बाद घर की साफ सफाई की जाती है और सात्विक भोजन ग्रहण किया जाता है। और छठ पर्व के दूसरे दिन खरना या लोहंडा कहलाता है, जो कि छठ पूजा का दूसरा दिन होता है। इस दिन कार्तिक मास के शुक्ल पक्ष की पंचमी तिथि होती है और इस दिन से निर्जल व्रत की शुरुआत भी होती है, यानी इस दिन व्रत रखने वाली महिला या व्यक्ति जल ग्रहण नहीं करता है और सायंकाल के समय छठी मैया का प्रसाद बनाया जाता है। और छठ पर्व के तीसरे दिन डूबते हुए संध्या के समय भगवान सूर्य देव को अर्घ दिया जाता है और भगवान सूर्य देव को अर्घ देने के लिए बांस से बनी टोकरी में फल, फूल, केला, ठेकुआ, चावल से बने लड्डू आदि चीजों को सूप में सजाया जाता है। और व्रत करने वाली महिला हो या पुरुष अपने परिवार के साथ सायंकाल के समय सूर्य भगवान को अर्घ दिया जाता है। इसके बाद सूर्य देव को जल और दूध का अर्घ देने के बाद सजाए गए सूप से छठी मैया की पूजा की जाती है। फिर सूर्य उपासना करने के बाद छठी मैया की गीत गाकर व्रत कथा सुनी जाती है।
और छठ पर्व के चौथे दिन सुबह का अर्घ देने का विधान है। चौथे दिन यानी सप्तमी तिथि को प्रातःकाल सूर्यदेव को अर्घ देने के बाद व्रत का पारण किया जाता है। छठ पूजा का शुभ मुहूर्त। मित्रों, अब पूजा करने का शुभ मुहूर्त को भी जान लेते हैं, जो इस प्रकार है। अब आपको बता दें कि साल 2024 में छठ पूजा 7 नवंबर दिन गुरुवार को मनाया जाएगा। कार्तिक छठी तिथि शुरू होगी 7 नवंबर 2024 को रात्रि बारह बजकर इकतालीस मिनट पर। कार्तिक छठी तिथि समाप्त होगी 8 नवंबर 2024 को रात्रि बारह बजकर चौंतीस मिनट पर। शाम को अर्घ देने का समय है, यानी 7 नवंबर 2024 को शाम पाँच बजकर इकतीस मिनट पर। सुबह का अर्घ देने का समय है 8 नवंबर 2024 को सुबह छह बजकर अड़तीस मिनट पर। दोस्तों, आज का ये वीडियो आपको पसंद आया है तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें ताकि आने वाला वीडियो आपके पास सबसे पहले पहुंचे। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching.